नमस्कार दोस्तों, welcome back to EduVerse news analysis. Today is 3 November 2022 and we are going to discuss the Hindu news analysis. तो सबसे पहले देख लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले अगर आपको इस लेक्चर की pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम को ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक में क्लिक करना है और ग्रुप में ज्वाइन हो जाना है। और साथ ही अगर आप वहां से नहीं कर पा रहे हैं तो टेलीग्राम में जाके eduverse underscore news underscore analysis अगर आप टाइप करेंगे तो आप हमारे डायरेक्ट चैनल में पहुंच जाएंगे। आपको टाइप करना है at the rate eduverse underscore news underscore analysis. तो अगर आप ये टाइप करते हैं तो डायरेक्टली हमारे ग्रुप में पहुंच जाएंगे। हम हर दिन एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन, एक से दो प्रीलिम्स के क्वेश्चन, साथ ही कुछ मेंस के क्वेश्चन और साथ में सारे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स प्लस news सब कुछ एक ही लेक्चर के अंदर कवर करते हैं। तो ये बहुत प्यारा लेक्चर रहने वाला है, लास्ट तक आपको बने रहना है, ध्यान से देखना है, सारी इंपॉर्टेंट चीजें आज मैं आपके सामने यहाँ पे कवर करूंगा। और साथ में हम बैकग्राउंड को भी डिस्कस करते हैं, सिर्फ news को नहीं, उसके बैकग्राउंड को इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टैटिक पर्सन को, जिससे आपके क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा से ज्यादा बढ़ जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, ये, ये रिलेटेड news है तो हमारे लिए ये news से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ed क्या काम करता है, कैसे काम करता है और किसके तहत बना है, इसके ऊपर हम पीवाईक्यू भी देखेंगे आज एक, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ed को हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम आगे बढ़ते हैं तो दूसरा हमारा आर्टिकल है क्यूर, क्यूरियस कॉलेज सोस rhino हॉर्न। तो rhino हॉर्न्स के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात है कि उनके जो हॉर्न है, ये जो एक सींग है आप कह सकते हो, वो क्या हो रहा है, श्रिंक हो रहा है। फोटोज के माध्यम से हमें ये पता चला है कि डे बाय डे जो है, अ, साल, साल दर साल, ईयर बाय ईयर क्या हो रहा है, इनकी जो हॉर्न है, हॉर्न की जो लेंथ है वो क्या हो रही है, श्रिंक हो रही, छोटी होती जा रही है ना। तो इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। देखिए एक बार इनके बारे में नजर मार लेते हैं कि rhino के बारे में अगर आप बात करते हैं, there are 5 species of rhino, that is white, black rhino in Africa पे पाए जाते हैं, greater one horn rhino Java में पाए जाते हैं और सुमात्रन rhino स्पीसीज हमारे एशिया में पाए जाते हैं। अगर हम आईयूसीएन रेड लिस्ट की स्टेटस की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इनके ऊपर यहीं से उठ के आता है कि इनका स्टेटस क्या है। तो व्हाइट rhino अगर हम बात करते हैं तो नियर थ्रेटेंड कैटेगरी के अंदर है, black rhino critical endangered category के अंदर है, greater one horn rhino vulnerable है, जावा क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, सुमात्रन rhino क्रिटिकल इंडेंजर्ड है। अब आपको कंफ्यूजन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, लेकिन मैं आपको कंफ्यूजन होने नहीं दूंगा। कैसे, चलिए आज हम इसको याद कर लेते हैं यहीं पे बैठे बैठे। देखिए मैं आपको साथ में याद करवाऊंगा, इंफॉर्मेशन देना तो कोई भी दे देगा, हमें इसको निमोनिक्स बना बना के याद करना है। व्हाइट rhino नियर थ्रेटेंड, मतलब बिल्कुल थ्रेटेंड कैटेगरी के अंदर पहुंचने वाला है, व्हाइट कलर का rhino है। ब्लैक rhino है क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर है। अब देखिए सोचिए, ऐसा सोचिए कि बेचारे का सारा रंग खत्म हो गया, वो ब्लैक हो गया, है ना। अब rhino था, rhino बेचारा हमारा क्या हो गया, ब्लैक हो गया। मतलब एक तरीके से उसको इतना मेहनत करना पड़ा धूप में, चारों मतलब बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ता है। अब धूप में काम करेगा तो काला तो होगा, तो बेचारा क्या हो गया, उसका कलर ब्लैक पड़ गया। अब धूप में मेहनत कर रहा है तो उसकी संख्या भी कम होगी, इसलिए वो क्या हो गया, क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो गया, है ना। अगर आप ये स्टोरी याद रखेंगे तो आप ये चीजों को कनेक्ट कर पाएंगे। वहां पे आपको जब एग्जाम हॉल में आप बैठेंगे तो ऐसी ही चीजें याद आएंगी और आप इसको सही कर लेंगे। क्लियर हुआ। ग्रेटर वन हॉर्न rhino, देखिए वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है, ग्रेटर है, है ना, वन हॉर्न है इसके पास, इसलिए वल्नरेबल है कि हाँ भाई ठीक है, थोड़ा सा अभी इसकी जनसंख्या बची हुई है क्योंकि एक ही इसके पास सींग है, है ना, वन हॉर्न है, वन हॉर्न है तो एक हॉर्न से काम चला लेता है अपना, है ना। चलिए जावन जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। अब ये जावन पाया जाता है India से दूर है, ऐसा समझ लीजिए India है, India से दूर है, अभी India से दूर रहोगे तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो जाओगे भैया, इस बात को ध्यान रखना। सुमात्रन rhino भी क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। तीन क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं rhino के अंदर, तीन जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, सीआर कैटेगरी के अंदर आते हैं क्रिटिकली इंडेंजर्ड। कौन कौन से, जावा, सुमात्रा। ऐसा याद रखिए कि जिसके, जिसकी, जिसमें, अ, किसी कंट्री का नाम है, जावा और सुमात्रा दोनों एक आइलैंड है, आइलैंड है तो वहां पे ज्यादा, ज्यादा तेजी से खत्म हो सकते हैं ना, क्योंकि वहां पे क्या है, एक्सपोजर है पानी का, पानी का एक्सपोजर है तो, अ, पानी से मछलियां आके, व्हेल आके इनको खा जाएंगी, ऐसा याद रखिए, है ना। ये ऐसा होता नहीं है, बस ऐसा बना लीजिए, है ना। समुद्री, समुद्र से लोग आते हैं इनका शिकार करने, तो जावा सुमात्रा नाम याद रहेगा, जावा सुमात्रा, जावान और सुमात्रन rhino क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, और ब्लैक rhino क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। बाकी दो जो है, एक व्हाइट है वो नियर थ्रेटेंड कैटेगरी के अंदर है, थ्रेटेंड होने वाला है वो, और जवन जावा, अ, ग्रेटर वन हॉर्न जो है वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब हम बात करते हैं ed की, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। देखिए ed जो है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है एक law enforcement and economic intelligence agency है, responsible for enforcing economic law, fighting economic crime in India. अगर आपको कभी भी क्या लिखने के लिए आए, क्वेश्चंस इस तरीके से लिखने के लिए आए, या आप, आप यूं कह सकते हैं कि इकोनॉमिक ऑफ इन्फोर्समेंट की डेफिनेशन लिखने के लिए आए, तो आप ये डेफिनेशन जरूर से जरूर पुट कर सकते हैं, है ना। तो ये आपके सामने, अ, एक क्वेश्चन रहा, तो मतलब एक डेफिनेशन रहा, व्हाट इज ed. अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो आप ये डाल सकते हैं कि ed क्या काम करता है, कैसे चीजें होती हैं, ये चीजें लिखी हुई। ये किस, कैसे, ये इसको बनाया किस, इसका पर्पस क्या था, इसको बनाने का जो पर्पस था वो क्या पर्पस था, handling exchange control law violation under the foreign exchange regulation act 1947। ये क्या चीज हैंडल करने के लिए बनाया गया था, एक्सचेंज कंट्रोल लॉ वायलेशन। ये जो एक्सचेंज हो रहा है, फॉरेन एक्सचेंज हो रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए बनाया गया था। स्टार्टिंग में बात कर रहा हूं मैं, है ना। यहां पे इसके ऊपर तय है कि फॉरेन, अ, ed के ऊपर 100% मैं आपको श्योरिटी देता हूं कि एक क्वेश्चन इस बार किसी न किसी एग्जाम के अंदर फंसने वाला है। भले आप वो upsc का प्रीलिम्स ले लीजिए या स्टेट पीसीएस की एग्जामिनेशन ले लीजिए आपके, या भी कोई भी वनडे एग्जाम ले लीजिए, ed के क्वेश्चन तो तय है बनना, क्योंकि इतना काम किया इस साल, आप पूरे साल भर ये news में रहा है, है ना।
तो initially establish under the department of economic affair 1956 के तहत इसको इनिशियली स्टैब्लिश किया गया था as an enforcement unit. Later इसको कहाँ पे शिफ्ट कर दिया गया है? Department of revenue and administrative में इसके अंदर 1960 में इसको शिफ्ट कर दिया गया है। क्लियर हुआ पॉइंट? ये क्वेश्चन तय है आपसे पूछा जाना है, इसके ऊपर हम एक एमसीक्यू भी करेंगे जहां से आपको क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा कि कैसा एमसीक्यू यहाँ पे पूछे जाने की संभावना बन जाती है। इसको रिनेम कर दिया गया था 1957 में इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के नाम से इसको रिनेम कर दिया गया था। याद रखिएगा इस तरीके से जो भी इंफॉर्मेशन लिखी है सारी की सारी इंपॉर्टेंट है, सब आपको याद रखना है, है ना। Now the enforcement directorate is administrated by, किसके द्वारा एडमिनिस्ट्रेटेड होता है, किस मिनिस्ट्री के द्वारा, किस डिपार्टमेंट के द्वारा, तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू याद रखिएगा, under the ministry of finance. Finance के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इसको देखता है, देखरेख करता है, एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेट करता है। क्लियर हो गया। इसको हेड कौन करता है? इसके जो हेड होते हैं, चेयरमैन होते हैं, डायरेक्टर होते हैं, वो कौन होते हैं? वो एक आईआरएस ऑफिसर होते हैं। कल को अगर आप भी एक आईआरएस ऑफिसर बनते हैं तो आप भी यहाँ पे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का हेड बन सकते हैं, डायरेक्टर बन सकते हैं। क्लियर हुआ। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जी हाँ, न्यू दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर देखने को मिला है। तो इसके और इसके regional offices all over the India पे फैले हुए हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? Organisation is mandate with the task of enforcing the two special fiscal law. ये मेनली इसको दो जो स्पेशल फिस्कल लॉ है इस ऑब्जेक्टिव से इसको लेके आया गया था। 1999 का फेमा एक्ट और 2002 का पीएमएलए एक्ट। क्या है? FEMA is foreign exchange management act और PMLA is prevention of money laundering act, है ना। मनी, मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह हो रही है तो 2002 का, उसके तहत इसको बनाया गया था, लेके आया गया था। क्लियर हुआ पॉइंट। चलिए अगर हम कंपोजिशन की बात करते हैं तो यहां पे याद रखिएगा इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज से यहाँ पे लोग आते हैं, जैसे कि हेड है जो डायरेक्टर है वही आईआरएस ऑफिसर है, ips ऑफिसर भी इसके अंदर रहते हैं, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव ias ऑफिसर भी रहते हैं, और कुछ प्रमोटेड सर्विसेज रहते हैं ना जो ऑन कैडर के रहते हैं, अपने अपने कैडर के, वो भी इसके अंदर आते हैं। यहाँ पे लोगों को डायरेक्टली भी हायर किया जाता है, कहाँ कहाँ से, जैसे कस्टम से, सेंट्रल एक्साइज से, इनकम टैक्स से, पुलिस से, डिपुटेशन के बेसिस में इनको, इनको हायर कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। इसकी जो टोटल स्ट्रेंथ है डिपार्टमेंट की लेस देन 2000 है ऑफिसर से, ये याद रखना है आपको, है ना। Around 70% official came from the deputation, है ना, while ED has its own cadre. इस इनका अपना एक खुद का कैडर सिस्टम भी है, ये भी आपको याद रखना है। हेडक्वार्टर आपने देख ही लिया, न्यू दिल्ली के अंदर है, है ना। पा-, पांच इसके रीजनल ऑफिसेस हैं, जैसे कि मुंबई, Chennai, चंडीगढ़, कोलकाता और Delhi, headed by special directorate of enforcement, ये आपको याद रखना है। इसके फंक्शन क्या क्या है? बहुत सारे एक्ट जो हैं यहाँ पे हैं जो इसके फंक्शन करता है, इन सबको रेगुलेट करता है, देखता है, इन सब के तहत काम करता है। तो क्वेश्चन में पूछ लेगा, इन-, इनमें से किसी का नाम दे देगा या फिर कंफ्यूज करने के लिए एक नया नाम दे देगा। तो सिर्फ ये नाम है, इन, इन, इसको आपको याद रखना है। कौन सा? फेमा आपको याद रहेगा, पीएमएलए याद रहेगा, prevention of money laundering act याद रहेगा, fugitive and economic offender act 2018 भी इसके अंदर आता है। फेरा एक्ट याद रहेगा, देखो फेमा और फेरा दोनों एक जैसा लगता है, फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट और, अ, फेमा तो आपको याद है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, एक रेगुलेशन एक्ट और एक मैनेजमेंट एक्ट दोनों इसके अंदर आ जाता है। एक मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट याद रहेगा, फुगेटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर, देखिए कहीं ना कहीं पैसों से रिलेटेड ये एक्ट है, है ना, कहीं भी जब जहां पैसों से रिलेटेड बात हो रही वहां ये निकल के आ जाता है। फिर एक 1947 का C O F E P O S A, क्या है पूरा नाम पढ़ेंगे आप, sponsoring cases prevention of detention under the conservation of foreign exchange prevention of smuggling activities act respect to FEMA violation. PMLA provision इसके अंदर सारे आ जाते हैं, ठीक है। स्पेशल कोर्ट्स वगैरह भी बनाए जाते हैं, अगर किसी को पनिश वगैरह करता है करना है तो इसके लिए स्पेशल कोर्ट्स वगैरह भी इसके अंदर बनाए गए। सेक्शन फोर ऑफ पीएमएलए है ना, prevention of money laundering act के तहत chief justice of high court इसके अंदर रहते हैं। कंसोलिडेशन भी यहाँ पे, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट, अ, सामने लेके आती है, सेशन कोर्ट स्पेशल कोर्ट्स भी अंदर होते हैं, है ना। और अगर इस कोर्ट के फैसले से अगर, अ, सामने वाला वो नहीं है तो वो हाई कोर्ट भी जा सकता है, है ना, सेटिस्फाई नहीं है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, है ना। चलिए, the headquarter of enforcement director is in Mumbai, क्या उसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है? स्टेटमेंट फर्स्ट। सेकंड क्या, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है, directorate of enforcement is a multi disciplinary organisation mandate with the task of enforcing the provision of two special fiscal law. कौन कौन से? फेमा 1999 का और 2002 का पीएमएलए। क्या ये क्वेश्चन, क्या ये ऑप्शन सही है या फिर enforcement directorate ED is administered by the internal security department under the ministry of home affairs. कौन सी मिनिस्ट्री है? आपको मैंने बोला था याद रखना है, अगर आपने याद किया है तो इस क्वेश्चन को आप कर सकते हैं। Enforcement director is a law enforcement agency of the government of India that is responsible for economic enforcing economic laws, fighting economic crime. क्या इस चीज से रिलेटेड है ये, ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके सामने है, option A B C D. Clear हुआ? चलिए हम ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं कौन सा ऑप्शन हमारा सही है। तो आप ध्यान से अगर देखेंगे तो सबसे पहले तो हम एलिमिनेट करते हैं। मुंबई के अंदर है? जी नहीं। ये किसके अंदर है? दिल्ली के अंदर है, हमें पता है न्यू दिल्ली के अंदर है, है ना। तो पहला तो गलत हो गया। अगर आप पहला गलत करते हैं तो एक खत्म हो गया, है ना। ऑल फोर स्टेटमेंट और फॉल्स, देखिए यहाँ पे फॉल्स बोल रहा है ना, तो one and two are the false, one और टू फॉल्स, मतलब पहला तो गलत है, मतलब ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, है ना। None of the statement is false, ये गलत हो गया क्योंकि पहला तो गलत है, तो अपन ने सी को एलिमिनेट कर दिया पहले ही। ओके नाउ अब हमारे पास तीन स्टेटमेंट बचे हुए हैं। दूसरा देखते हैं, दूसरा हमने देखा कि हाँ ये दो एक्ट तो सही हैं, अगर दो एक्ट सही हैं तो ये दो जो फॉल्स वाले हैं ये दोनों अपने आप कैंसिल हो गया, तो सिर्फ बचा डी, तो D is the correct answer. Two और फोर दोनों ही करेक्ट हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे the enforcement directorate is internal security department के अंदर आता है, होम अफेयर्स के अंदर आता है क्या? नहीं, किसके अंदर आता है? डिपार्टमेंट ऑफ, अभी आपको बताया था रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर ही आता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है। अगर याद याद है आपको तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से कर सकते हैं, है ना। तो two and four is the correct answer, है ना, ये आपको याद रखना है। नाउ एक और क्वेश्चन देखते हैं। Enforcement Directorate is a part of Department of Revenue, Ministry of Finance, पहला स्टेटमेंट। सेकंड क्या है? Any appeal against any order passed by PMLA court can directly be filed in the High Court for that jurisdiction. ये आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो हमने अभी देखा कि पहला तो सही है और दूसरा भी सही है, आप हाई कोर्ट जा सकते हैं डायरेक्ट। तो आपका आंसर क्या हो गया? C is your, C is your correct answer. Clear हुआ? यहाँ पे D is your correct answer, two and four, यहाँ पे सी क्लियर हो गया। चलिए rhino के बारे में हम देख रहे थे ना, तो ये कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन rhino के बारे में मैंने लिख दी है, तो आप इसे जाके पीडीएफ से पढ़ सकते हैं। फॉर द पीडीएफ वही सारी चीजें हैं, लेकिन जो पूछा जाएगा मैंने आपको पहले ही बता दिया है। India के अंदर सिर्फ ग्रेट वन हॉर्न rhino मिलता है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है जो कि याद रखना है, ठीक है। किस किस अपने नेशनल पार्क में मिलता है वो नाम लिख दिया है, जैसे कि पवित्र वाइल्ड लाइफ रिजर्व है, राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है। ये पार्क के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। थ्रेट्स क्या है, इसको पोचिंग होती है, है ना, हैबिटेट लॉस होता है, पॉपुलेशन डेंसिटी इनकी कम हो रही है, है ना, डिक्रीज जेनेटिक डाइवर्सिटी इनकी बहुत ज़्यादा जेनेटिक डाइवर्सिटी कम हो रही है। अब डाइवर्सिटी जेनेटिक डाइवर्सिटी कम होगी तो क्या होगा, प्रॉब्लम हो जाएगी इनके अंदर, क्या हो जाएगी, बीमारियां बढ़ सकती हैं अगर जेनेटिक डाइवर्सिटी कम हुई तो। तो ये आपको याद रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, पीडीएफ से आपको जाके सबको पढ़ लेना है। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है, नीचे लिंक कमेंट सेक्शन में दे दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, तो वहां पे भी जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। देखिए एक छोटी सी न्यूज है, Uttarakhand defending wrong doing on trees felling Corbett Forest Survey of India ने एक चीज कहा है। तो उत्तराखंड के अंदर अभी क्या हो रहा है, उत्तराखंड के अंदर फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंस्टीट्यूट ने एक्यूज किया है उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को ऑफ डिफेंडिंग रॉन्ग डूइंग। ये क्या कर रहे हैं, गलत तरीके से चीजों को कर रहे हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्लियरेंस मिली थी कितने ट्रीज को गिराने के लिए, 163 ट्रीज, ट्रीज को फेल करने के लिए, काटने के लिए यहाँ पे क्लियरेंस मिली थी। आप ध्यान से देखिए 163 ट्रीज को ओनली, है ना। लेकिन यहाँ पे कितना की कर दिया गया है, 163 की जगह पे 6000 से ज्यादा ट्रीज को गिरा दिया गया है, है ना, काट दिया गया है। तो ये एक बहुत ही, तो वहां पे एनजीटी ने सुमोटो एक्शन लिया है, खुद से ही एक्शन लिया है। एनजीटी आपको पता होना चाहिए, एनजीटी किस एक्ट के तहत बना है, एनजीटी एक्ट 2010 के तहत बना है। एक ये स्टेचुरी बॉडी है, आपको ये चीज याद रखना है, पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस तरीके से जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड तो आपको रट लेना है। यूपीएससी प्रीलिम्स के अंदर एनवायरनमेंट से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं, ठीक है। तो पाखरो एक करके एक सफारी बना रहे हैं यहाँ पे, जो कि उत्तराखंड का पहला सफारी होगा इस पार्क का, जहां से एक अच्छा क्लियरेंस मिलेगा। देख सकते हो आप जहां भी टाइगर्स वगैरह को, है ना। तो टाइगर सफारी बनाई जा रही है, जिसके तहत ऐसा था कि कुछ पेड़ गिराने थे 163 पर वहां पे 6000 से ज्यादा पेड़ों को गिरा दिया गया। तो वही सारी इंपॉर्टेंट न्यूज है। लेकिन हम देख लेते हैं कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के बारे में, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे exam of examination point of view से। तो कॉर्बेट टाइगर रिजर्व क्या है, it is located in the Nainital district of Uttarakhand. ये कहां पे लोकेटेड है, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उत्तराखंड के अंदर लोकेटेड है।
प्रोजेक्ट टाइगर इसके अंदर लॉन्च किया गया था 1973 में, याद रखिएगा, कॉर्बेट नेशनल पार्क के अंदर, है ना। ये India का पहला नेशनल पार्क है, ये भी आपको याद रखना। Corbett national park is India first national park, it is launch in 1973, project tiger. Clear. National park कब स्टैब्लिश हुआ था? 1936 में स्टैब्लिश हुआ था। हैली नेशनल पार्क के नाम से पहले इसको जाना जाता था, हैली कॉमेट नेशनल पार्क के नाम से इसको जाना जाता था। फिर rename after the Jim Corbett के नाम पे इसको कॉर्बेट नेशनल पार्क कर दिया गया, ये आपको याद रखना है, है ना। कुछ इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ पे चीजें दी गई है, जैसे कि रामगंगा, सोना नदी, Mandal, Palani, Kosi are the major river flowing through this reserve. ये इस रिजर्व से ये मेजर रिवर फ्लो करते हैं, है ना। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। ये सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको जाके pdf से रीड करना है, है ना। तो नोट्स भी साथ में आपको मैं बनाते हुए चल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि आपको बनाने की जरूरत पड़ रही है, आप चाहें तो बना सकते हैं, बट मोर देन सफिशिएंट मैं यहाँ पे आपका काम कर देता हूँ, है ना। तो ये जाके नोट्स पढ़ना है आपको, फ्लोरा और फोना देखना है कौन कौन से हैं, और कमेंट सेक्शन में बताना है। ये सारे फ्लोरा और फोना के नाम आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताने हैं। क्लियर। पा, पाखरो टाइगर सफारी जो है ये हमने देख लिया, 106 हेक्टेयर तक के कंप्लीटेड हो चुका है, है ना। स्टेट का पहला टाइगर सफारी है, याद रख सकते हैं आप। यहाँ पे देखिए लोकेशन अगर आप देखेंगे, ये उत्तराखंड का मैप है, ये रहा हमारा कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो ये देखते हैं नैनीताल के पास में है जी, यहाँ पर नैनीताल पड़ता है, ये कॉर्बेट नेशनल पार्क है, है ना। कुछ और नेशनल पार्क देख लीजिए आप, ये देखिए valley of flower national park भी ये रहा, है ना। ये नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है, आज हम बायोस्फीयर रिजर्व के ऊपर आर्टिकल आया वो भी देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए मूव करते हैं और सबसे पहले देखते हैं सीड ऑफ होप। ये देखिए ये जो आर्टिकल है हमारा editorial सेक्शन के अंदर हम मूव करते हैं और editorial सेक्शन के अंदर सीड ऑफ होप करके एक आर्टिकल आया है। अब इस आर्टिकल के अंदर क्या दिया गया है, इस आर्टिकल के अंदर बताया गया है कि scientific consent must be dictate product availability to the farmers and consumers. देखिए जो हमारा मस्टर्ड है, है ना, Dhara mustard hybrid 11 DMH 11 genetically engineer appraisal committee arm of environment ministry का ये आर्म है, ठीक है। GEAC का नाम याद रखना है आपको। कमेंट सेक्शन के अंदर GEAC कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इस सब के बारे में बताना है। क्यों? क्योंकि हमने इसको पहले प्रीवियस डेज में डिस्कस कर चुके हैं बहुत अच्छे से डिटेल्स के अंदर जीईसी मैंने आपको पढ़ा है। तो अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो पिछले जाके सारे लेक्चर देखिए कमेंट सेक्शन में, और वहां पे मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, तो आप वहां पे जाके देख सकते हैं। अब देखिए ये जो आर्टिकल है और एक आर्टिकल और है, मैं आपको बताता हूं, ये देखिए काफी आगे है, ये देखिए tax on context, tax and context के अंदर ये भी आर्टिकल, ये दोनों आर्टिकल सेम है। इस दोनों आर्टिकल को मिला के मैं ये इस आर्टिकल को डिस्कस करूंगा। अब या, सबसे पहले हम यहीं से डिस्कस करेंगे कुछ पॉइंट जब वहां के हैं वहां के पॉइंट्स में यहाँ पे भी इंक्लूड कर देता हूं। देखिए DMH 11 क्या है, D M H eleven genetically engineering appraisal committee के द्वारा इसको क्लियरेंस मिल चुका है। ये एक हाइब्रिड सीड है, है ना, हाइब्रिड सीड है। अब हाइब्रिड सीड तो है, पर इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्या है सर? देखिए, इसको क्लियरेंस मिली है जी ई ए सी के द्वारा, है ना, जेनेटिकली इंजीनियर अप्रेशियल कमेटी के द्वारा इसको क्लियरेंस मिल गई है, अप्रूवल मिल चुका है जिसके कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए। लेकिन ऐसा कहा गया है कि अभी तीन सीजन तक इसको एक देख रेख में, अ, सोन किया जाएगा, इसका कल्टीवेशन किया जाएगा, है ना। अब ये याद रखिएगा, ये cross between the two variant, ये कौन कौन से वो दो वेरिएंट है, क्योंकि बहुत ज्यादा news में है तो क्वेश्चन आने की संभावना यहां से बहुत तेजी से बढ़ जाती है। तो ये दोनों नाम आपको बिल्कुल रट लेना है, याद ही रखना है, है ना। कितना भी upsc डिटेलिंग में जाए आपको क्वेश्चन को हल करके ही आना है। D M H eleven is a result of cross between the two variants Varuna, एक वरुणा नाम याद रखेंगे और एक अर्ली हीरा टू, ये दोनों नाम आपको याद रखना है। Such a cross wouldn't happen naturally and was done after the introducing the genes from two soil bacteria, bacterium called Barnase, Barnase, B A R N A S E याद रखिएगा, और B A R N A S E star, तो बर्नास एंड बर्नास स्टार दो नाम याद रखिएगा, B A R N A S E और यही B A R N A S T के साथ स्टार लगा दीजिए। जो दोनों नाम आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्लियर हुआ पॉइंट? चलिए, बर, बर, जो बर स्टार है is a Heera block, in Heera block में ये पाया जाता है, है ना। ये बेटर एड और फर्टाइल के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ट्रांसजेनिक जो क्रॉप होते हैं, अब ये ट्रांसजेनिक क्रॉप का मतलब क्या होता है? आप बोलेंगे सर ये ट्रांसजेनिक क्रॉप तो आप बता रहे हो, इसका क्या मतलब है? देखिए जो ट्रांसजेनिक क्रॉप है ये क्या करता है, ट्रांसजेनिक क्रॉप जो है, इस ये जो है कुछ जीन्स जो लेता है दूसरे क्रॉप से ले लेता है, है ना, दूसरे क्रॉप से कुछ जीन्स को ले लेता है और एक कुछ दूसरे क्रॉप से ले लेता है, और कुछ खुद के क्रॉप के तो रहते ही रहते हैं, है ना। तो जिस तरीके से जो बनता है उसे हम ट्रांसजेनिक क्रॉप कहते हैं, है ना। इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। इससे आईसीआर ने बताया, सजेस्ट किया डीएमएच है 28% हायर यील्ड है। पेरेंट वरुणा, इसका जो पेरेंट वरुणा था, पेरेंट वरुणा से ही बना है, ये वरुणा करके क्रॉप थी, है ना, मस्टर्ड की, तो उससे ही बना है। इसके अंदर 37% जो है जोनल चेक्स और लोकल वैरायटीज में काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी इसकी बढ़ जाएगी। एग्रो क्लाइमेटिक जेन में डिफरेंट सिचुएशन में ये हो सकता है, पैदावार इसकी बढ़ सकती है और सर्वाइव कर जाता है, ठीक है। एट लोकेशन ओवर द तीन साल के अंदर इसको टेस्ट किया गया है डी एम एच इलेवन को, तो ये भी आपको याद रखना है, है ना। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं। अब एक डेटा और याद रखिए कि India जो है क्यों इस तरीके से कर रहा है, क्योंकि अभी रशिया यूक्रेन वॉर हुआ था जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई थी बहुत सारी चीज़ों की। India ऑयल डिपेंडेंट है, है ना, ऑयल इंपोर्ट डिपेंडेंट है, मतलब इतना ज़्यादा हम कल्टीवेशन तो हो रहा है लेकिन फिर भी हमारा जो यूजर्स है वो बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से हम बाहर से इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं ऑयल को, ये आपको याद रखना है। इसलिए अभी बताया गया है डेटा आप याद रखते हैं fifty five to sixty percent of its domestic edible oil requirement को हम इंपोर्ट करते हैं India के अंदर, याद रखिएगा। तो जिस किसी चीज की साठ परसेंट को इंपोर्ट करते हो, इंपोर्ट डिपेंडेंसी को हमें कम करना है। क्लियर हुआ पॉइंट। 2020 टू 2021 अराउंड 13.3 मिलियन जो है हमने टन ऑफ एडिबल ऑयल को इंपोर्ट किया है। कुछ उसकी कॉस्ट दी गई है, इतनी ज़्यादा कॉस्ट है, तो ये सब याद रखिएगा। लो प्रोडक्टिविटी है हमारे यहाँ 1.1, एक से लेकर डेढ़, 1.3 टन पर हेक्टर जो है होता है, जो कि हमें, जो कि दो पिछले 20 साल से स्टेगनेंट है, उतना ही चला आ रहा है, बढ़ तो रहा ही नहीं। तो इसलिए इस चीज़ को बढ़ाने के लिए हम ये चीज़ लेके आए हैं। क्लियर हुआ। कुछ कंट्रोवर्सीज के अंदर निकाली जा रही है कि भाई ट्रांसजेनिक है और टॉपिक डिबेट है कि पहला क्या है, पहले तो अलग स्पीसीज से लिया गया है, सेकंड आगे इसके अंदर बार हो सकता है, कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, है ना, निकल के आ सकती, तो वो भी एक बात कर रहे हैं ना। इन्वायरमेंटिक कैटास्ट्रॉपिक की बात कर रहे हैं कि इन्वायरमेंट के अंदर इसका नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है, क्योंकि ये क्या करता है, सेल्फ पॉलिनेटिंग है, है ना, खुद से पॉलिनेट हो जाता है सॉइल के थ्रू, ये जो है सेल्फ पॉलिनेटिंग है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन के अंदर सेल्फ पॉलिनेटिंग, पॉलिनेटिंग वर्ड आपसे जरूर पूछा जाएगा। एक ऑप्शन में सेल्फ पॉलिनेटिंग वर्ड दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा क्या ये चीज़ है या नहीं है। क्या जीएम मस्टर्ड जो अभी निकल के आया है, जीएम मस्टर्ड, वो आपको याद रखना है, डी एम एच इलेवन, क्या ये सेल्फ पॉलिनेटिंग है या नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। क्लियर हुआ? आई होप चीज़ें क्लियर हो रही होंगी अब आपको। देखिए ये देख लीजिए, यहाँ पे मैंने सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स दे रखी है, अलग से नोट्स भी बना दिए हैं, जो अभी हमने डिस्कस किया है वो सारी नोट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ठीक है, मस्टर्ड की बात करते हैं, ये India की मोस्ट इंपॉर्टेंट विंटर क्रॉप है, जो कि मिड अक्टूबर में इसको बोया जाता है और लेट November, मिड अक्टूबर या फिर लेट November में इसको बोला, बोया जाता है। Self pollinating crop difficult to hybridize naturally, it is a cross pollination यहाँ पे करवाते हैं, है ना। तो largest edible oil yielding crop in India है, ये भी आपको याद रखना है। इसके ऊपर पी वाई क्यू क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं। Dhara mustard hybrid 11 D M H eleven developed by Deepak Pental of Delhi University through the transgenic technology in 2002। ये कब से रिसर्च चली, सोचिए 20-20 साल से रिसर्च चलती तब जाके कोई भी चीज अप्रूव होती है और निकल के आती है। ठीक है, क्लियर्ड बाय जीईएससी ने क्लियर कर दिया है। अब इसका क्या होगा कि प्रपोजल ही जाएगा, 2017 में इसको क्लियरेंस मिली थी इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा। हाँ, इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने उस टाइम पे रिफ्यूज कर दिया था, बट now अभी यहाँ पे जी इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने कुछ, कुछ भी चीजें बोली नहीं है। अब देखिए आगे क्या होता है वो सारी चीजें देखेंगे, लेकिन बिफोर that एक मेंस का क्वेश्चन आप देख लीजिए। It is argued that Genetically modified crops can solve the myriad challenge of associated with Indian agriculture. Discuss the, uh, discuss in the light of GESC approval of the environment clearance और GM mustard. देखिए एक क्वेश्चन के अंदर दो क्वेश्चन छुपे हुए हैं। पहला कौन सा है? पहला ये है कि मॉडिफाइड क्रॉप्स और एग्रीकल्चर से हमने लिंक कर दिया पहला, पहले पार्ट को, और एक जनरल सा क्वेश्चन है, कभी भी कहीं भी कैसे भी पूछा जा सकता है upsc के अंदर। सेकंड स्पेसिफाई किया है कि आप किसके रिस्पेक्ट में बताइए, जीएम मस्टर्ड के रिस्पेक्ट में बताइए। तो एक स्पेसिफाइड भी क्वेश्चन आपके लिए हो गया। Argument for the GM crop, अगर जीएम क्रॉप को कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं उसके फेवर में तो वो क्या है वो हम देख लेते हैं। Can address the challenge of food security के प्रॉब्लम को एड्रेस कर सकता है। हायर यील्ड हो सकती है, इनकम बढ़ जाती है फार्मर्स की, रिड्यूस यूज ऑफ पेस्टिसाइड्स का यूजेस कम हो जाता है, हर्बिसाइड्स का, और जिससे इन्वायरमेंट का प्रोटेक्शन होता है। और क्या Challenge with climate change से रिलेटेड चैलेंज को, ये चैलेंज को सॉल्व करता है। जैसे कि कम पानी में भी ज़्यादा पैदावार होती है, इस तरीके से चीज़ों को ये फेस करता है और देखता है। Clear. India's climate specific crop can be made. तो India के क्लाइमेट जो स्पेसिफिक क्रॉप है, जैसे कि India का क्लाइमेट कैसा है उससे रिलेटेड वैसे भी क्रॉप बनाई जा सकती है। Example spectacular success of BT cotton. तो बीटी कॉटन की जो सक्सेस है हमने देखी, सबने देखी कितनी तेजी से हमने इसकी पैदावार को बढ़ा दी। Clear. Can cause a long term. अब देखिए आर्ग्यूमेंट क्या हो सकते हैं इसके अगेंस्ट में अगर आपको लिखने के लिए आए, कभी भी किसी भी जीएम क्रॉप के जो जीएम क्रॉप के अगेंस्ट में लिखने के लिए आए और फेवर में लिखने के लिए आए, तो आप ये दोनों पॉइंट्स लिख लीजिए। अपने आंसर राइटिंग एक नोटबुक बना लीजिए, वहां पे सारी चीजें आप मेंशन करते रहिए, जो भी जो भी मैं आपको बताता रहूं। शॉर्ट नोट तैयार कीजिए, है ना। लॉन्ग फॉर्म में तो pdf में शेयर कर देता हूं, आप अपने हाथ से आप कॉपी पेन लेके शॉर्ट नोट भी आपको रेडी करना है। लॉन्ग टर्म में कॉन्सिक्वेंसेस ह्यूमन हेल्थ में हो सकते हैं। सेल्फ रेप्लिकेटिंग ऑर्गेनिज्म अपने आप बढ़ सकते हैं। Genetic contamination of the environment के अंदर क्या हो जाता है कि कुछ ऐसे एनिमल अपने आप आ जाते हैं जो उस क्रॉप को भी खत्म करने लग जाते हैं और जेनेटिकली डाइवर्स हो जाते हैं और ज़्यादा। तो वो जो एनिमल है, मतलब एनिमल में कह रहा हूँ, वो जो इंसेक्ट्स हैं वो इंसेक्ट्स क्या करते हैं और ज़्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं। सीड स्टॉक जो है, सीड का स्टॉक बढ़ जाए, will contain the molecular level में हमें सीड का स्टॉक करना पड़ेगा, है ना। It can make a farmer susceptible unfavour practice of MNCs. अब क्या होता है, ये जो जीएम क्रॉप है ये बोने के बाद, जैसे इस बार बोया है ना क्रॉप, फसल काटी और फिर वापस अपन ने इसको फिर खरीदना पड़ेगा, है ना। अब वही सीड को आप दोबारा यूज नहीं कर सकते हो। ये एक सबसे बड़ी नेगेटिव इसका पॉइंट है, क्योंकि आपको क्या होना होगा, फिर मल्टीनेशनल कंपनी पे डिपेंड रहना पड़ेगा, वो प्राइस सेट करेंगी बीज के लिए और फिर वही बीज आपको लेना पड़ेगा, वही बीज आपको बोना पड़ेगा। तो एक बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है, तो ये आप लिख सकते हो। Complete consequences of GM crop are not known yet. तो उसके पूरी पूरी कंसिक्वेंसेस क्या क्या इंपैक्ट निकल के आएगा पूरी तरीके से हम हम क्या कोई भी नहीं जानता है कि क्या क्या नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता है। और क्योंकि ये फूड क्रॉप है इसलिए बहुत ज़्यादा हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। जैसे केस स्टडी हम देखते हैं, BT cotton crop lose lose faced by farmers due to pest attack. तो पेस्ट अटैक की वजह से बहुत ज़्यादा इसके अंदर लूज देखने को मिला है बीटी कॉटन के अंदर। क्लियर, तो ये हमने देख लिया। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करते हैं। ये बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड है। आज क्या है, देखिए आज ये बहुत इंपॉर्टेंट news है, काफी ज्यादा मैं कहूंगा इसको आपको बिल्कुल रट लेना है, भूलना नहीं है। आज है तीन नवंबर, थर्ड नवंबर आपको याद रखना है, थर्ड नवंबर 2022। कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना 101% बढ़ जाती है। क्या, जैसे international day for biosphere reserve पहली बार डिक्लेयर हुआ है, सेलिब्रेट हो रहा है। क्या, international day for biosphere reserve 2022। World network of biosphere reserve WNBR was form in 1971।
1971 में डब्ल्यू बी एन आर बना था और अब ये क्या कर रहा है, 2022 में इस साल पहली बार ये, अ, international day of biosphere reserve मनाया जा रहा है। और ये बात की जा रही है कि क्या हम बायोस्फीयर को रिजर्व, अ, मतलब एक्सपेंड करें, क्या इस सारी चीज़ों को करने की जरूरत है और कहाँ कहाँ जरूरत है, ये सारी चीज़ इसके अंदर बात की जा रही है। कुछ डेटा दिया गया है जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आप लोगों के लिए निकाल लिया है। जैसे मैप क्या है, मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, है ना, ये नेटवर्क क्या है, world network of biosphere reserve, ये कैसा नेटवर्क है, क्या क्या करता है, बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, कैसे कैसे काम करता है, क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, सारी चीजें आ, मैंने निकाल ली हैं। अगर आपको ये आर्टिकल पढ़ना है तो pdf आप टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन, अ, अ, होके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम और सबसे पहले देखते हैं बायोस्फीयर रिजर्व होता क्या है। देखिए सर, बायोस्फीयर रिजर्व है international designation by United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation है ये, है ना। फोर, अ, इस डेजिग्नेट किया यूएनएससीओ ने इसको डेजिग्नेट किया है, तो ये आपको याद रखना है, क्लियर। और ये क्या करता है, एक लैंडस्केप भी ले सकता है, cultural landscape extended over a large area of coastal और मैरीन इकोसिस्टम, या दोनों के कॉम्बिनेशन को ले सकता है। Is it tries to balance economic and social development maintain by the associate culture value preservation and nature. तो ये आप जाके इसको रीड करेंगे। क्लियर हुआ point? Okay. Now international day for biosphere reserve important हो जाता है, 3 november 2022 डेट याद कर लीजिए, है ना। तो the first international day for biosphere reserve, ये आपको याद रखना है। तो ये पहली बार ऐसा हो रहा है, है ना, जो अभी मैंने आपको बताया। किसके किसके कोलेब्रेशन में यूनेस्को, अ, डेवलप किया था बायोस्फीयर रिजर्व को, फिर headquarter in collaboration with all regional world network of biosphere reserve, this will the fifth fifty anniversary of man and biosphere reserve. तो ये सेलिब्रेट कर रहे हैं हम 50वीं एनिवर्सरी किसकी, मैप की। तो मैप पढ़ लेते हैं, चलिए सर मैप पढ़ लेते हैं। मैप क्या है, मैप प्रोग्राम है, 1971 में लॉन्च किया गया था, इंटर गवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम था ये, है ना। मैन और बायोस्फीयर रिजर्व दोनों को मिला के यहाँ पे बात की जा रही है। Scientific foundation for the improving people's relationship with their environment. तो लोगों का रिलेशनशिप, जैसे हम सब लोग हैं, है ना, तो लोगों का रिलेशनशिप किससे, इन्वायरमेंट से बनाने के लिए मैप आया था। इन्वायरमेंट की स्टडी की जाए, इन्वायरमेंट से रिलेटेड उनका रिलेशन बने, उसे मतलब एक तरीके से नेचर, प्रकृति प्रेमी होना चाहिए आपको, नेचर लवर होना चाहिए, इसलिए ये सारी चीज़ें लेके आई गई थी। तो इसे कल्चर का पार्ट बताया गया था, है ना। अलग अलग तरीके से, चाहे आप पूजा पाठ ले लीजिए, कल्चर ले लीजिए, जिस जिस वजह से आप इस, इसकी पूजा करने चाहते हो, इसके बारे में पढ़ना चाहते हो, इसको प्रिजर्व करने चाहते हो, तो वो चीज़ आपको करना है, पर आपको करना है, इसलिए ये चीज़ लेके आई गई थी। MAP is a governed globally by its International Coordinating Council ICC, which export the UNESCO General Conference Executive Board, है ना। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है जो आपको याद रखना है। किस क्राइटेरिया से बायोस्फीयर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व का डेजिग्नेशन मिलता है, ये आप बताइए। The site must contain the protected and minimally disturbed core area value and natural conservation.
ध्यान से देखिए आप, biogeographical unit and should be enough to sustain viable population representing representing all trophic level, है ना। तो अलग अलग जगह से वायबल पॉपुलेशन होना चाहिए, बायोजोग्राफिकल यूनिट होने चाहिए, बहुत सारे पेड़ पौधे होने चाहिए, इस तरीके से जब चीज़ें होनी चाहिए। ट्रेडिशनल ट्राइबल और रूरल मोड ऑफ लिविंग दोनों सब कुछ होना चाहिए, हारमोनियस बना रहे, तो ऐसी जगह को हम मैप सॉरी बायोस्फीयर रिजर्व को डेजिग्नेशन मिल सकते हैं। अभी यहाँ पे मैप के अंदर बारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं India से जो हमने रिकॉग्नाइज किए हैं। कौन कौन से? नीलगिरी जो पहली बार इंक्लूड हुआ था, सेकंड नंबर पे गल्फ ऑफ मनास, सुंदरबन, नंदा देवी, नोरकेक, पंचमरी, है ना, पचमढ़ी, सिंपली पर अचंकमर, अमरकंटक, ग्रेट निकोबार, अगस्त्यमलई बायोस्फीयर रिजर्व और कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व। इसे मैप में 2018 में रिसेंटली ऐड किया गया है। और और पन्ना, पन्ना याद रखिएगा, पन्ना जो मध्य प्रदेश में है, the latest included biosphere reserve के अंदर ये आता है। क्लियर? तो बारह के बारह नाम याद रखने हैं। वैसे कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं India के अंदर, कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए। चलिए मैं ही बता देता हूं आपको। आप ये देखिए, there are 18 biosphere reserve in India, 18 biosphere reserve हैं। अब उसके पहले कि आपको ये रीड करना है, ये नाम जो है ना आपको लर्न कर लेना। वैसे मैं अभी आपको याद करवा दूंगा, टेंशन मत लीजिए आप, है ना। लेकिन उसके पहले आप ये दीजिए, three zones to characterise the biosphere reserve. अब बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर तीन जोन होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये पूछा जा चुका है कई बार। लास्ट वाला जो एरिया है आप ध्यान से देखेंगे, इसको कहते हैं ट्रांजिशन जोन, है ना। यहाँ पे एक्टिविटीज वगैरह, ह्यूमन सेटलमेंट, ये सारी चीजें हो सकती हैं। देखिए ना आप यहाँ पे क्या है, ह्यूमन सेटलमेंट भी है, ये ह्यूमन सेटलमेंट मिल गया। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, टूरिज्म वगैरह भी हो सकता है। यहाँ पे क्या हो सकता है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट वगैरह सब अंदर, ये देखिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट तो अंदर होगा, बाहर नहीं होगा, है ना। और क्या हो सकता है, मॉनिटरिंग वगैरह भी की जा सकती है। क्लियर? ये सारी रिसर्च स्टेशन वगैरह बनाया जा सकता है। क्लियर? तो ये आपको याद रखना, नहीं मॉनिटरिंग सिर्फ अंदर होती है, ये याद रखिएगा। और जो मॉनिटरिंग है वो सिर्फ और सिर्फ कोर एरिया में ही होगी, कोर एरिया सबसे अंदर है। सब सेकंड नंबर पे बफर जोन है, तो बफर जोन आपको याद रखना है, है ना। बफर जोन के अंदर क्या क्या हो सकता है, बफर जोन के अंदर सेटलिंग हो सकती है, आप फोटो वोटो खींच सकते हो, है ना, फोटो वोटो चलेगा। कोर जोन के अंदर फोटो नहीं खींच सकते हो, याद रखना। कोर जोन के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या अलाउ है, सिर्फ मॉनिटरिंग इंपॉर्टेंट है, मॉनिटरिंग अलाउ है। क्लियर? बाकी चीजें नहीं अलाउ। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट वगैरह, रिसर्च वगैरह, ट्रेनिंग वगैरह आप ये कर सकते हो ट्रांजिशन जोन के आ, अंदर, सॉरी बफर जोन के अंदर। तो पहले सबसे लास्ट में आता है ट्रांजिशन जोन, फिर बफर जोन और फिर कोर एरिया। तो टीबीसी याद रखिएगा, बाहर से चलते हैं तो टीबीसी, अंदर से बाहर की ओर चलोगे तो क्या बनेगा, सीबीटी। सीबीटी याद रखिए, सीबीटी, सीबीटी, कोर, बफर और ट्रांजिशन, याद हो गया आपको। चलिए बारह या अठारह के अठारह नाम आपको याद रखने हैं, नोट्स में मैंने दे दिया है। अब कोर एरिया क्या है, बफर जोन क्या है, ट्रांजिशन जोन क्या है, यहाँ बना दिया, बता दिया मैंने आपको, है ना, पूरा समझा दिया। नोट्स में एक बार जाकर रीड भी कर सकते हैं अगर आपको और रीड करना है तो। फंक्शन क्या है बायोस्फीयर रिजर्व का, कंजर्वेशन करना, क्या क्या कंजर्वेशन करना, managing biosphere reserve, genetic resources को, एंडेमिक स्पीसीज को, इकोसिस्टम को, लैंड मास को, है ना, लैंडस्केप को, ये सारी चीज़ों को रिजर्व करना, प्रमोट करना इकोनॉमिक डेवलपमेंट को, सॉरी इकोनॉमिक डेवलपमेंट को प्रमोट करना है ही है, उसके साथ साथ ग्रोथ के साथ साथ इकोलॉजिकल लेवल को भी बनाए रखना, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इसका, है ना। ऐसा ना हो कि सिर्फ आप पेड़ पौधे काटे जा रहे काटे जा रहे हैं और इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, तो उन सारी चीज़ों को भी बचा के रखना है। ट्रेनिंग करना, इन्वायरमेंट एजुकेशन देना लोगों को, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। क्लियर हो गया। ये एक हम world network of biosphere reserve भी देख लेते हैं। ये क्या है, map programme world network of biosphere reserve is dynamic interactive network of world class site. World class site के अंदर क्या होता है, डायनेमिक इंटरेक्शन इसके अंदर होता है, है ना। जो हमने एसडीजी गोल बनाया था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजी 2030 तक हमें पूरा करना था, है ना। नो पॉवर्टी, जीरो हंगर। चलिए लिख के बताइए कितने एसडीजी गोल हैं, है ना, उन सब के गोल्स के नाम लिख के बताइए, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अब इसके अंदर क्या होता है, इस नेटवर्क के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, डायलॉग करते हैं, बात करते हैं, नॉलेज शेयरिंग करते हैं एक दूसरे के साथ, पॉवर्टी रिडक्शन के लिए, ह्यूमन वेलबींग के लिए, इंप्रूवमेंट के लिए, कल्चरल वैल्यूज को बढ़ाने की बात करते हैं। ये सारी चीजें इसके अंदर होती है कि वर्ल्ड का एक तरीके से जो बायोस्फीयर रिजर्व है उन सब का एक नेटवर्क तैयार कर रहे हैं। तो ये इस, इस, इस चीज के अंदर ही आपको जाकर रीड करना है। वैसे मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया है। क्लियर। चलिए देख लेते हैं कि India के अंदर कहां कहां पे बायोस्फीयर रिजर्व हैं, वो देख लेते हैं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला हिमाचल प्रदेश में देखिए cold desert national park, sorry cold desert biosphere reserve भी है और नेशनल पार्क है। सबसे पहले अगस्त मलई नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व याद रखना है। सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व अगर हमारा कोई सा है तो क्या है, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व। कहाँ पे है, ये ट्राइजंक्शन में है, केरला, Tamil Nadu और कर्नाटका, इन तीनों के ट्राइजंक्शन में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है। क्लियर। ऊपर से चलते हैं, नंदा देवी कोल्ड डेजर्ट देख लिया, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड के अंदर, कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व सिक्किम के अंदर, दिहांग दिबांग बायोस्फीयर जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो कहाँ है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर है, डिब्रू सैखोवा बायोस्फीयर रिजर्व, मानस हो गया, नोरकेक हो गया, सुंदरबन हो गया, सिमलीपाल, अचनकमार, अमरकंटक, पन्ना, पचमढ़ी, रन ऑफ कच्छ और सेशलम, और ये हो गया अगस्त मलई बायोस्फीयर रिजर्व। दो स्टेट के अंदर है, कौन कौन सा स्टेट, केरला और Tamil Nadu. गल्फ ऑफ मन्नार याद रखना और ग्रेट निकोबार जो कि अंडमान निकोबार में बायोस्फीयर रिजर्व है वो भी आपको याद रखना है। ये सारे के सारे नाम आपको याद रखना है। वैसे मैं मैपिंग की जब सीरीज लेके आऊंगा तो फिर से डिस्कस करूंगा, डिटेल में डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ आपको याद करवा दूंगा, आपको याद करना ही नहीं पड़ेगा, तो वहां पे मैं ये सारी चीजें आपको याद करवा दूंगा। आई होप चीजें क्लियर हो रही होंगी धीरे धीरे आपको। ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। अभी सेंट्रल ने क्या किया है, सब्सिडी को डबल कर दी। देखिए दो क्वेश्चन हमने डिस्कस किया, अब ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, इसका आंसर आपको बताना है, है ना, कि सेंट्रल ने क्या किया है, अभी जो फर्टिलाइजर की सब्सिडी दे रहे थे उस फर्टिलाइजर की सब्सिडी क्या कर दी है, बढ़ा दी है, डबल कर दी है। जी एस थ्री इकोनॉमिक्स से रिलेटेड ये आपका आर्टिकल है, क्वेश्चन ये आपके सामने है, इसकी वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करिए। एट प्रेजेंट क्या है, ये देखिए, with respect to chemical fertilizer in India consider the following statement. At present retail price of the chemical fertilizer is market driven, not administered by government. क्या मार्केट से रेगुलेट होता है? पहला।
दूसरा ammonia which is input of urea is produce form of natural gas, क्या ये नेचुरल गैस के फॉर्म में मिलता है अमोनिया? दूसरा सल्फर क्या है? Sulphur which is raw material phosphoric acid fertiliser is a by product of oil refinery, क्या ये है? तीसरा पॉइंट, ये क्वेश्चन आपको करना है, इसलिए मैंने ये आपके लिए छोड़ दिया है, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, आपको करना है। क्लियर हुआ पॉइंट? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगर आप करते हैं तो मैं और नए क्वेश्चन को भी ऐड करूंगा। पार्टिसिपेट करना इंपॉर्टेंट है, आप लोग पार्टिसिपेट बहुत कम कर रहे हैं, इसलिए पार्टिसिपेट करना इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एक पहाड़ी एथनिक कम्युनिटी है जो कि शेड्यूल ट्राइब के अंदर इंक्लूड कर दी गई, तो ये आपको याद रखना है, पहाड़ी, पहाड़ी जो कम्युनिटी है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये देखिए पीर पंजाल रेंज यहाँ पे पाई जाती है, रेंज का नाम याद रखना पीर पंजाल रेंज है ना। जो पहाड़ी कम्युनिटी है, लिंग्विस्टिक ग्रुप है एक तरीके से, मेनली पीर पंजाल वैली में मिलती है, कंप्राइजिंग ऑफ राजौरी, पूना डिस्ट्रिक्ट और पहाड़ी आल्सो स्प्रेड इन जम्मू कश्मीर वैली में स्प्रेड है। तो ये जम्मू कश्मीर की जो पीर पंजाल वैली है, रेंज है, ये हमने देख लिया है ना, ये आपको याद रखना है। पहले जैसे कि पहा-, पहाड़ी वो ऑल्सो कंप्राइजेज वो हिंदू और मुस्लिम, ऐसा नहीं है कि ये कम्युनिटी है जो कि हिंदू है या प्रो-, प्रॉपर मुस्लिम है, ये एक लिंग्विस्टिक कम्युनिटी है, मतलब लैंग्वेज के नाम पे इसको डिवाइड किया गया है, कैटेगराइज किया गया है, ऐसा कर लीजिए आप, लैंग्वेज के बेसिस में कैटेगराइजेशन हुआ। तो इसके अंदर हिंदू भी मिलते हैं, इसके अंदर मुस्लिम भी है, ठीक है। जैसे बकरवाल्स और जम, और ज-, गुज्जर जो है टू प्रोमिनेंट नोमेडिक क्लैन थे, है ना, तो ये आपको याद रखना है, गुज्जर, गुज्जर एंड बकरवाल। तो Gujjar Bakarwal are the two unique ethnic nomadic group, rear flock sheep and goat between the high and low altitude of western Himalayas. तो, अ, अ, जनरली ये चरवाहे थे, शिप और गोट्स को चराते थे, गुज्जर और बकवास ऑफ ग्रेट जम्मू एंड कश्मीर, ये पकड़ते, ये आपको याद रखना है, ठीक है। Pir Panjal range is a group of mountain in the lesser Himalayan region, इनके बारे में देख लेते हैं। रनिंग ईस्ट कोस्ट एशिया में ये रन करता है, ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी है। ये जाके मैप में आपको पीर पंजाल रेंज के बारे में सर्च करना है, इसको सर्च करना है और इसको देखना है मैप के अंदर आपको, ठीक है। वैसे मैंने आपको दिखा दिया है, ये है पीर पंजाल रेंज। इसके बाद देखिए ये वुलर लेक है, ऊपर लद्दाख रेंज है, जक्स-, ज़ांस्कर रेंज है। सबसे पहले काराकोरम, फिर लद्दाख रेंज, ज़ांस्कर रेंज, पीर पंजाल रेंज, ये आपको रेंज ऐसे क्रोनोलॉजी ऑर्डर में ऊपर से नीचे नॉर्थ टू साउथ याद रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, है ना। वहां से कौन सी रिवर निकलती है, इसे लेसर हिमालय के अंदर है Pir Panjal range near the bank of Sutlej river. Clear हो गया। अभी जो सब्सिडी हमने देखा था, है ना, देखा था ना, अब इस सब्सिडी के बारे में छोटे से पॉइंट्स में आपको बता देता हूँ किस कितने प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है, है ना। ये स्टैटिक कॉन्सेप्ट है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, चार प्रकार से हमने डिवीजन किया हुआ है, है ना, सब्सिडीज का। पहला क्या है, कंज्यूमर और प्रोड्यूसर, कंज्यूम कर रहे हैं और प्रोड्यूसर कर रहे हैं। Benefit provided to the consumer, direct consumer को मिल रहा है, वो क्या है, एलपीजी, जैसे एलपीजी गैस वगैरह है, है ना, तो वो कंज्यूमर को मिल रहा है, ये सब्सिडी हो गई, है ना। आपको मिलता है ना, कंज्यूम करते हैं जब आप, आप अगर कोई चीज प्रोड्यूस कर रहे हैं उसमें सब्सिडी दी जा रही है तो उसको प्रोड्यूसर सब्सिडी कहेंगे। जैसे benefit provided to producer जैसे MSP to the farmer, farmer crops को प्रोड्यूस करते हैं उसमें एमएसपी मिलता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, वो क्या है, वो एक प्रकार की सब्सिडी है, तो प्रोड्यूसर सब्सिडी हो गई। आपने कंज्यूम किया तो सब्सिडी मिल गई, प्रोड्यूस किया तो सब्सिडी मिल गई। एक मिलती है डायरेक्ट, एक मिलते हैं इनडायरेक्ट। जैसे कि आपको कैश एलपीजी का डायरेक्ट कहाँ आ जाता है, आपके बैंक में आ जाता है, तो डायरेक्ट सब्सिडी है।
एक इनडायरेक्ट मिलती है, मतलब आपको डायरेक्ट पैसा तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन जिस जो चीज़ आप खरीदने वाले हैं उसकी कीमत कम कर दी जाएगी। जो बेचने वाले लोग हैं उन, उनको सब्सिडी दे दी जाएगी, तो ऑटोमेटिक उसकी कीमत क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। Goods and services below the market price, जो मार्केट प्राइस है उससे कम प्राइस में आपको मिलेगा। जैसे फर्टिलाइजर्स हो गए जो अभी हम बात कर रहे हैं, वो हो गया क्या, वो एक सब्सिडी हो गई। कौन सी सब्सिडी है, इनडायरेक्ट सब्सिडी है, ये आपको याद रखना है। एक है एक्सप्लिसिट और एक है इम्प्लिसिट। एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट सब्सिडी को आपको याद रखना है। एक्सप्लिसिट क्या होता है, specified in the budget document through the budgetary resources के थ्रू, जैसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस, ये सब क्या है, एक्सप्लिसिट है, ये मेंशन रहता है डॉक्यूमेंट के अंदर, बजट के अंदर कि इतना पैसा इसके लिए निकालना है। इंप्लिसिट क्या है, इसको बजट के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाता है। Providing subsidy public services and are not provided in the budget, budget के अंदर नहीं रहता। जैसे रेलवे के अंदर आपको सब्सिडी जो मिलती है ये बजट के अंदर नहीं रहता है। क्लियर। एक सोशल होती है, एक इकोनॉमिक होती है। सोशल मतलब जैसे कि हेल्थ सेक्टर, इन सारी सेक्टर में दिया जाता है, उसे सोशल सब्सिडी कहते हैं। एक इकोनॉमिक सेक्टर जैसे कि पावर हाउस वगैरह में दिया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी की सब्सिडी दी जाती है, उसे हम कहते हैं इकोनॉमिक सब्सिडी। क्लियर हो पॉइंट? आई होप चीजें आपको क्लियर हो रही होंगी। और आज हमने बहुत सारी चीजें डिस्कस करी है ना, और सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें भी डिस्कस करी। तो लेक्चर को लाइक शेयर कमेंट करना है फटाफट, और शेयर कर देना है जहां जहां आप कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, जहां जहां भी आप इसको शेयर करते सकते हैं करिए। और कोई भी सजेशन हमारे लिए अगर आपके पास हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो thank you, thank you very much for the discussion.